जबलपुर के गोरा बाजार थाना के तिलहरी इस्तित विजन महल होटल में सोमवार देर रात दो बजे भीशन आग लग गई आग लगने से होटल में अफरा तफरी मच गई लोग होटल से निकल कर यहां वहां भागने लगे होटल प्रबंधन ने आग लगने की जानकारी फायर अमले को दी कुछ ही देर बाद फायर ब्रिगेड की छे गाड़ियां होटल पहुंची और आग पर काबू पाया पर तब तक लाखों रुपिय का नुकसान हो चुका था होटल विजन महल में शादी समारो चल रहा था मौके पर सौ से अधिक लोग थे तब ही स्टेज के सामने अचानक चिनगारी निकली और वहां लगे साज सज्जा के सामान जलने लगे जब तक कोई कुछ समझ पाता तब तक आग बढ़ चुकी थी आग तेजी से होटल में फैलने लगी महिलाएं बच्चे होटल से बाहर भागने लगे सूत्रों का कहना है कि होटल संचालक ने पंचनामा बनाने से इनकार कर दिया एक साल पहले भी होटल के किचन में आग लग चुकी है तब भी संचालक ने पंचनामा बनाने से इंकार कर दिया था बताया जा रहा है कि होटल के एनोसी है लेकिन पंडाल लगा कर जो कारिक्रम किये जा रहे थे उसकी एनोसी नहीं है अगर समय रहते आग पर काबू नहीं पाया जाता तो एक बड़ा हाद्शा जबलपूर में हो सकता था ब्यूरो रिपोर्ट जबलपूर ब्यूरो